हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रिया, स्वागत करती हूं आपके अपने channel pregnancy tips with Priya में। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी प्रेगनेंसी टेस्ट कब और कैसे करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, क्या आपका पीरियड मिस हो गया है या फिर आप परेशान हैं कि आप प्रेग्नेंट हो सकती हैं? तो सबसे पहले बात करते हैं कि आपको प्रेगनेंसी टेस्ट कब करना चाहिए। पीरियड मिस होने के बाद में ही आपको हमेशा प्रेगनेंसी टेस्ट करना चाहिए, तभी आपको क्लियर रिजल्ट मिलेगा। कुछ लोग ऐसा बोलते हैं क्या हम सेक्स के पंद्रह दिन बाद कर सकते हैं या दूसरे दिन कर सकते हैं या एक हफ्ते बाद कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप इस टाइम पर करेंगे तो आपको कुछ भी रिजल्ट नहीं मिलेगा, कुछ भी मालूम नहीं चलेगा। सेकेंड चीज़ है, आप प्रेगनेंसी टेस्ट कैसे करें। वैसे तो फ्रेंड्स प्रेगनेंसी टेस्ट के लिए बहुत सारे घरेलू तरीके हैं, आप उनसे भी कर सकते हैं, लेकिन आपको हमेशा प्रेगनेंसी किट जो आती है मार्केट में उससे करेंगे तो रिज़ल्ट आपको काफ़ी अच्छा और जल्दी मिल जाएगा। तो यहाँ पर मैंने एक प्रेगनेंसी किट ली हुई है, इसको आपको ले लेना है।
फ्रेंड्स
यहाँ पर मैंने prega news लिया हुआ है। आप मार्केट से कोई भी किट ले सकती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसमें आपको दो चीज़ें मिलेंगी, एक किट मिलेगी और दूसरा ड्रॉपर मिलेगा।
फ्रेंड्स
प्रेगनेंसी टेस्ट करते टाइम आपको दो बातों का विशेष ध्यान रखना है। पहला, पीरियड मिस होने के बाद ही टेस्ट करना है। दूसरा, यूरिन जो होगा वो आपका मॉर्निंग का होगा या फिर तीन से चार घंटे रुका हुआ होगा। चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको पूरा प्रोसेस दिखा देती हूँ। यहाँ पर ये एक ड्रॉपर है और एक किट है। आपको क्या करना है, मॉर्निंग का यूरिन किसी डिस्पोज़ल में आप कलेक्ट कर लीजिए और फिर ये ड्रॉपर में भर लीजिए और यहाँ पर आप दो से चार बूंद डालिए और बस थोड़ी देर में आपको रिज़ल्ट दिखने लगेगा। फ्रेंड्स, ये जो किट है ये एचसीजी के प्रिंसिपल पर वर्क करता है। जो प्रेग्नेंट वुमेन होती हैं उनके यूरिन में एचसीजी पाया जाता है, जिसे ही ये डिटेक्ट करता है और बताता है कि आप प्रेग्नेंट हैं या नहीं हैं।
उनके
यानी फ्रेंड्स, बात सिर्फ इतनी है, अगर इस किट ने एचसीजी को डिटेक्ट कर लिया तो आप प्रेग्नेंट हैं और अगर नहीं किया तो आप प्रेग्नेंट नहीं हैं। सिर्फ इतना ही काम है इस किट का। इस कार्ड में दो लाइन शो होती हैं। पहली लाइन ये बताती है कि ये कार्ड सही से वर्क कर रहा है और सेकेंड लाइन एचसीजी को डिटेक्ट करके ये बताती है कि आप प्रेग्नेंट हैं।
फ्रेंड्स सेकेंड लाइन जो होती है वो अगर आपको हल्की शो हो रही है, यानी कि हल्की गुलाबी रंग की शो हो रही है, तब भी आप प्रेग्नेंट हैं, यही डिटेक्ट करता है और यही आपको समझना भी है। लेकिन अगर सेकेंड लाइन बिल्कुल भी शो नहीं हो रही है तो आप प्रेग्नेंट नहीं हैं। और दोनों लाइनें ही डिटेक्ट नहीं हो रही हैं, यानी कि आपने यूरिन डाला और कोई भी लाइन उसमें कुछ भी नहीं आया, तो आप ये समझ जाइए कि ये जो टेस्ट किट है वो आपकी ख़राब है। ओके फ्रेंड्स, और इस वीडियो में मैंने जो यूरिन टेस्ट किया हुआ है वो नॉर्मल है, किसी प्रेग्नेंट लेडी का नहीं है, इसीलिए उसमें दो लाइनें शो नहीं हुई हैं।
सो, इस बात को आप लोग इग्नोर करिएगा। और ये मेरा छोटा सा वीडियो लाइव टेस्ट का आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी तरीके के वीडियो आपको हमेशा मिलते रहेंगे।